खुर्णों की दवाहिए लाना मत भूलना तुम् माजी आज जरा ऑफिस में थोड़ा जादा काम है देरी हो जाएगी देर हो जाएगी तो मेरे दर्द का क्या होगा मैं दर्द से मरती रहूं क्या नहीं नहीं माजी मैं अरजुन के हाथ आपकी दवा बिजवा दूगी आप उसकी फिकर मत करिये हाँ अपनी सारी जिम्मेदारिया बस दूसरों पर थौपती रहतों माजी अभी स्कूल छूट गया है मैं आपसे बाद में बात करती हूं हलो हम अपने पिछले आफ्ते एक मिक्सर रैंडर खरीदा था है हाँ जी वो जूसर चलते बंध हो जाता है मैं अपकी आवाज कट रही है जला नेटवर्क अरिया में आएएंगे ब्लीज हाँ हाँ एक मिल्ड हाँ एक मिल्ड हाँ एक मिल्ड हालो, हालो? चीके. अरे, रमन भया, अर्जुन अभी यहीं तो था, क्या चला गया? अरे, मडम जी, आभी अभी तो इधर इस गया. देखे, इधर दुर्र कहीं चला गया होगा? अर्जुन! अर्जुन! अंदर भी नहीं है. आपको नहीं मिला? नहीं. यह... यह तो, यह तो अर्जुन का बैंग है, और उसके जूते हैं. यह भगवार, इसका मतलब यह है, कि उससे कोई उठा ले गया? लेके, ऐसा ऐसे कैसे हो सकता है? नूमी, नूमी, बत्चाओ. ठीक, 15 मिनिट बाद घर के लैंड लाइन पर फोन आएगा. अगर अर्जुन चीए, तो उसुर्ण. मटन जी, मटन जी, क्या हुआ? अरे, तो तो सामान लेने गई थी ना, फिर हाथ खाली क्यों है? कहां गया सारा सामान? अर्जुन? क्या, अर्जुन कहां है? उससे एसकूल से लाना भूल गई क्या? ठीक भी काम इससे ठीक से नहीं होता है. अब रो क्यों रही है? माजी, किसीने अर्जुन को स्कूल से लाइख कर लिया है. क्या? ऐसे-जैसे कोई उसे लाइख कर सकता है? अगर मेरे अर्जुन को कुछ भी हुआ ना? ऐसा मत कहिए, माजी. मेरे अर्जुन को कुछ नहीं होगा. हालो? हाँ, देखो, देखो, तुम्हें जो कुछ चाहिए, जित्रे भी पैसे चाहिए, मैं रूंगे, लेकि मेरे बेटे को कुछ नहीं होना चाहिए हाँ, हाँ, मैं पैसे ले आया हूँ, और मैं पहुत गया हूँ, जा तुम्हें मुझे बुलाया था, याबाश, अब एक काम करो, तुम्हारे सामने जो गलिया उधर आओ, तुम्हारे लिए एक तौफा है, देखा तौफा, तुम्हारे लिए एक तौफा है, देखा तौफा, गन नहीं तो और के तुझे संबुसा मिलेगा यहाँ पे, चल जल्दी से गन उठा, और गेट के बहारा, जल्दी, जल्दी, अब वो सामने जो बुडिया के बाल ओला दिख रहा है, उसे गोली मारो, तुम्हें पैसे चाहिए, मैं और पैसे लादूँगा, प्लीज, तुम मुझसे यह काम मत करवाओ, मैं जो कह रहा हूँ, वही करो, चलाओ कोली, और कोली चलाओ, झौली, वहा कोली चाहिए तार्णेब और ढे शीक ही रहा बॉपyया काम मुबड़ च। झाल झाल मेडम इत्ती रात को आप इसनन गली में क्या कर रही है सौरी वो मैं दरहसल रास्ता बटक गई थी मैंने अपने गाड़ी पार्ग की थी लेकिन मिल नहीं रही है गाड़ी देखिए हम पुलिस वाले हैं क्या कलर है क्या नंबर है गाड़ी का नंबर है 6426 सफेद कलगी गाड़ी है 6426 एक काम करो तुम आगे देखो चलिए मिरसाथ यह रही आपकी कार अ थाइंक्यू देखेना मैं भी कितनी बुलक कड़ू ऐसे कैसे भूल गई देखिए यह रास्ता इतना सेफ नहीं है यहां पर अप्रादी गूमते रहते हैं हम आपको भार तक छोड़ देते हैं नहीं इसकी क्या जरूवत है चलिए मेडम हम आपको छो चलिए, चलिए, छुप जाओ, मैं वना पकड़ लूँ अजोटको एक, दो, तीन, चार, पांच, चेसात्या, मैं आलो, मैं आलो मैं, जाओ, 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 फिझे वण्लो बना रहोगोना, अबी पगटकर दिखातों अरे, वा, बुढ़ियागे बाल्ड! अरे, दोदो, रीमे! अरे, लगता है, इस काड़ी में और होंगे! आ, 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 आ! हे, चीँगे सीने पर गोली मारिया और देखके लगता है! ुखुणओ, जादा वक्त नहीं हुआ हुआ है! मलार्क, रजिस्टर स्ट्रीट वेंडर, यह एक फेरी वाले, कोई एक फेरी वाले को क्यों मालेगा सर, लूट पार्ट और पैसों के लिए तो खोन हुआ नहीं, शायद लडाई जगडा और बदले की वज़े से खोन हुआ है, यह देखा, गसीटने के निशान, मलार की चपपल, कुछ मिला क्या? जी सर, क्या है? सर, यह देखिए, यह कून की बुन देखिए. सर, वो सकता यह खून मलार का ही है? नहीं, निकेल, यह खून, यह हत्यारे कई है. यह देखा, नल पे भी खून लगा हुआ है. सर, इसका मतलब मलार की उस खूनी के साथ हाता पाई वे, और खूनी को चोट लग गई, उसका खून बहा, और वो यह नल के पास आया अपना खून दोने के लिए. मलार के शरीर पे हाता पाई के बिल्कुल भी निशान नहीं है. यह खून के बुंदे हैं हैं, यह.... किर्की पे भी खौन के बॉंदे हैं इसका मतलब क्या है? नाखुन? आप पता चलाएं. सर, नाखुन से क्या पता चलेगा? हुआ कुछ ऐसा की मलार यहां कहीं खड़ा होगा जब खुनी ने उस पर कोली चलाई उसके बाद लाश को गसीटता हुआ कार तक ले गया है चूंकि यह दर्वाजा बार से नहीं कुल सकता है उसने किड़की से अपना हाथ अंदर डाला और दर्वाजा खोला और ऐसा करने में नाखुन यहां पर कहीं आज़े अटक या उसके बाद खुनी ने दर्वाजा बंद किया और अपना जखमी हाथ दुलने के लिए यहां से नल की तरफ गया अपना खुन दोया अब सवाल यह उठता है कि कोई आदमी एक फेरी वाले को क्यों मारेगा क्या वजय हो सकती है आप मलार की मकान माल किन है जी स्वाधी नाम में मेरा स्वाधी जी अवा तोड़ी बुरी है एक्चली मलार का खुन हो गया क्या किसने बस वही पता लगाने की कुशिश कर दा है आम दो मलार की किसी से कोई कोई दुश्मनी कोई लडाई जगडा हुआ हो नहीं मलार तो बिल्कुल शरीफ आदमी था वो किराय भी हमेशा टाइम पे देता था यह वेंडर कार्ट मिला उसके बाद से क्या काम करता था यह क्या काम करता था यह क्या बेचता था कभी गुडिया के जाल बेस्ता था कभी जाल मुड़ी बहुत महनेती आदमी था मलाहर अच्छा हमा इसका कमरा चेक कर सकते हैं जी हाँ वो जब भी काम पर जाता है तो चाफ सफाई के लिए चाबी देख कर जाता है कि कहा करने वाला था यह जी गोरकपुर झाल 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 इसमें तो अपी हिसाब लिखा हुआ है एक सासी रुपे, एसी रुपे, दोस्तो साथ सरे सारे कौन एकी स्कूल के पंप्लेट से बने हुए है स्रीवस्टन सिकेंडरी हाई स्कूल सरीय डायरी भी तो स्ट्रूस्टन स्कूल की है स्ट्रिवस्टन स्कूल की डायरी इतने सारे पॉम्पलेट। तो नहीं कि अपना समान उसी स्कूल के बार ही बेचता हूँ. अरवाई, सुनो जरा. बोलो, साव. यह मलार है, इसको पहचानते हो? अरे, हम क्या सभी बच्चे जानते हैं स्कूल के? यहीं स्कूल के सामने बुढ़िया के बाल बेचता है, बच्चे अकसर बड़े चाओ से खाते हैं. यह आदमी कैसा है, मलार? शरीफ आदमी है, एक दम बोला बाला टाइप का. बच्चों से बहुत लगाओ है साहब इसको. किसी से कोई लडाई जगड़ा किया था? क्या? कोई दुश्मनी बगएरा? दुश्मनी? अरे, गरीब आदमी उसकी क्या किसी से कोई दुश्मनी होगी? लगिन आप लोग तो मुझसे आइसे पूछ रहे हैं, जैसे आप लोग CID से हैं? जी हूँ, CID से ही है. किसी ने उसका खून कर दिया, कल रात. ये बगवान, ये सब हो क्या रहा है? अरे, कल इसी जगह से बच्चा गायब हो गया, और आज फिर ये मलहार का खून? बच्चा गायब हो गया? का नाम क्या था उसका? पुलिस कंप्लेंट होगरा करा ही आपने? अर्जुन नाम है सब उसका, वो इसकूल वालों ने करा ही है पुलिस कंप्लेंट. अच्छा, एके, पुलिस्टेशन से पता करो उसके बारे में क्या है? सर, क्या, कब देखा उसको आखरी बार? सब जब इसकूल के छुट्टी होई थी ना, बच्चों के साथ में इसकूल का बस्ता पिछे टांगे हुए पाहर निकला था फिर पता नहीं कहा चला गया और जब उसकी मा उसे ढून रही थी थी ना, तो उनके मोबाईल पर कोई मैसेज आया, उसके बाद वाडवडा के भ जब जब इसका पता देना तरगा इंसान का शरीर दीन किसी पीस आफ आच से कम में इतन वाले में बड़ी सपाई से बड़ी कराकारी से एक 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 अंध बना शरीर का और हर अंध का शरीर में एक खास परफस है, खास मक्सद है कुछ ना कुछ बताता रहता है ना? बिल्कूल, अमिदगो, और एक्जामपल ये एक चोटा से नाथू, दिखने लिए चोटा साय है, लेकिन इन्सान के पूरी-पूरी लिए खोल सब्सक्ता है अच्छा, एक काम करूँ, तो मैंना नाखून बताओ, मेरा? अज़िए, दिखाओ ना, क्यों? अज़िए, देखते हैं ना, तुम्हारे कुंडली में क्या लिखा ज़िए, बताओ, दिखाओ, दिखाओ देखो, आज़िए अज़िए, तुम्हारे नाखून तो चीक-चीक के कह रहे हैं, तुम्हें किसी किस्म की ऐलर्जी है, अभी अभी है हाँ, वो, अच्छली क्या हुआ, आज मैंने गलती से ना, गुलाब जल का इस्तमाल कर लिया, जिससे मुझे थोड़ी ऐलर्जी है तुम्हारे नाखून ने बता दिया को खुणी के नाखून ने क्या बताया बताया? अरे बस, खुणी के नाखून ने तो पूरी स्पीश ने डाली खुणी के नाखून ने बताया कि खुणी को वो सुगर की बीमारी डाइबटीज? हम डाइबटीज सारुन के खुनी का नाखुन भी तो दिखा, पता किसी जले की डाइबिटी से? अब ही बताता हूं एदेख बास, ये नाखुन जो आप लोगों को क्राइम सीन से मिला है, इसका रंग देखो, पीला रंग है इसका जबकि नॉर्मल नाखुन ऐसा नहीं होता मतलब अगर किसी का नाखुन पीले रंग का है तो उसे शुगर की बिमारी है सारुन के ये भी तो हो सकता है ना, कि खुनी ने किसी पीले रंग की चीज को हैंडल किया हूं जिसके वज़े से उस पीले रंग की चीज का पीला रंग उसके नाखुनों में आगे है नहीं वास, इस नाखुण का पीला रंग रंग नहीं है, यह कलर नहीं है, मैंने सेंट्रल पॉरेंचिक लैब से पता करवा लिया, इसकी वज़े है, आरिखा? हाँ, से यह देखिए, यह जो सफेद वाला नाखुण है, इसका ग्लाइकेटिड नेल प्रोटीन नॉर्मल है, और यह खूनी का नाखुण, पीला वाला, इसका ग्लाइकेटिड नेल प्रोटीन हद से ज़्यादा बड़ा हुआ है, फिर तो सिचेनी, इस अपरादी को और भी आसान हो गया है वो कैसे से? देखो सचिन, जिस किसी को भी डायमेटी देना मतलब शुगर की बीमारी होती है उसकी जखम जल्दी से बढ़ती नहीं, यह एक बात दूसरी बात, जब तक वो इंसुलिन नहीं लेता खून फ्लो होते ही रहता है खून रुकता नहीं है, राइट? प्रड़ी, अब शेयर में जितने भी हॉस्पिल, जितने भी दवा काने, जितने भी दवाईयों की दुकाने हैं सब में जाकर के पूछ दाज करो पता नहीं किस हाल में होगा मेरा पोटा तुम्हारा फोन भी तो रहे करें, किटना पस? देख कौन है आप चाया जी है, अर्जुन के ममी? जी, जी हाँ, आप लोग कौन है? हम सी आईडी से सी आईडी? अंदर आसकते हैं? जी आईए अर्जुन कहा है? दिखाई नहीं दे रहरा है? वो वो अपने दोस्तों के साथ खेलने के लिए गया है कौन से दोस्त के हां? इसी बिल्डिंग में रहता है? नए नए थोडी दूर, दूसरी बिल्डिंग में कौन से विल्डिंग है बता दीजिए हम मिलके आ जाते है उससे सर अरजुन कल से आस तक वापस नहीं आया है गर सर यह जुट बोल रही है इसने पुलिस कंप्लेंड भी कैंसल कर दी है बताने किस हाल में होगा मेर पोता क्या गयरी है यह इतनी बड़ी बात आपने हम से क्यों चुपाई सर इससे तो फिकर ही नहीं है यह तो बस हाथ पे हाथ धर के बैठी हुए है जर शान तो जाए यह शुरू से बताई यह क्या बात है कोई मेरे बेटे अर्जुन को स्कूल के बाहर से उठा ले गया फिर मुझे पैसो के लिए फोन आया थे पैसे लेके महापे पौची लेकिन महापे कोई भी नहीं था और तब से अब तक किननापर से तुभारा फोन मी नहीं किया है लेकिन आपने कंप्लेंट वापस क्यों से किननापर की धंकी के वज़े से इस फोटो को ज़रा देखिया इस आदमी के बारे ने कुछ बता सकते आप हमें हाँ यह मलहार तो अर्जुन के स्कूल के बार सामान बेचता है ऑफिस में काम बढ़ जाने पर मुझ अक्सा देरी हो जाती थी अर्जुन को स्कूल से लाने अर्जुन का उशरीफ आदमी है क्यों तुझे पता है तेरा सगसंपन्दी है क्या है एक मिनिट मेडम ज़रा अराम से बात कीजिए आपकी बहू है वो रही बात अर्जुन की तो अर्जुन की माँ है उसको भी फिकर है सर सुमीना बीटा मिलतो जाएगा ना जे हम लोग प क्या आपके पास कोई पेशन्ट आया था कोई मरीज जिसके इस उंगली में गहरा जखम था और खुन बहरा था बहुत सारा और उसके खुन में शक्कर की मातरा बहुत ज्यादा थी सौरी सर रात को तो मेरी ड्यूटी नहीं रहते कोई बात ने तुब रात को जो भी कोई ड जी जरूर। सिर्फ तुम तीनों थे, डॉक्टर ने थे साथ में। सर वैसे तुर रहते हैं, लेकिन कल डॉक्टर साफ की तभी थोड़ी धेली थे, इसलिए रुके नहीं सर। क्या नाम है तुमारा? सर प्रतीक प्रतीक, अच्छा, प्रतीक कल रात, ऐसा कोई मरीज आया था यहाँ पर, जिसके इस उंगली में ग्यहरा जखम था, उसका यह नाखून, वो खड़ गया था, खून बहुत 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 था, उसके खून में शक्कर की मात्रा बहुत ज्यादा थी, तो तुमने उसकी मरमपट्टी की होगी क्छिन, इंसुलें का इंजेक्शन भी दिया हो का? नए, सर, कल रात ईसए कोई नहीं यहाया था, सर. कोई भी नहीं नहीं यहायाता? सर, मैं जूट थुड़ी बोल रहा हूँ सर, اIsससी कोई नहीं यहाया था सर, मैं बोलन नहीं, सर. हम कहां कहां रहें कि तुम जुट बोल रहे हो? चलो, मान लिया कि कोई नहीं आया था. लेकिन याद रखना, अभी इसके बाद में, अगर कोई ऐसा पेशेंट आये, तो हमें तुरंट इनफॉर्म करना, ठीक है? क्या बात है तारिका जी, मलार की लाश को बड़े कोर से देखा जा रहा है? हाँ सर्, इसके गले पे, यहां यह कुछ हलके हलके से निशान नजर आ रहे है, देखें? यहाँ. है तु सही कुछ निशान है? हाँ? क्या हो सकते? इसके गर्दन के इस तरव तो कुछ नहीं है? कमाल की बात है, गर्दन के उस तरव तो कुछ नहीं है? तो कुछ नहीं, सिर्फ यहीं पर निशान है. वही तो? किस चीज कहो सकता है निशान? कोई बात नहीं, अभी पता लगाते हैं. क्या डून रहे हैं, सरा? मिल गया. यह कौनसा कैमेकल है? मैंने तो इससे पहले को पर नहीं देखा. तारिका लैब में ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, जो तुमने पहले कभी नहीं देखे. एक मिनाट. तारिका, एक काम करो. युवी लाइट लेके हो. यहाँ. मतलब यह निशान अंगूठे का है और यह खूनी का हो सकता है? बिलकुल. मतलब इस मलार की मौत गोली चलने की वज़े से नहीं होई. इसका गला दबा के इसे मारा गया है. पहले गोली मारे गई फिर जब गोली से काम नहीं बना तो इसका गला दबा दिया. लिकिन गला क्यों दबाया? एक गोली से काम भी चलाspeaking तो दूसरी गोली चलाता है? गला दबाने क्या जूरत है? हो सकता है अब उसकी गनमेंसे गोलियां खतम होगी हो. लेकिन सर, निशान सिर्फ एक अंगूठे का है, वाक्की उंख्यों का क्यों नहीं है? देखो, खोनी ने इसका गला जो दबाया है वो गलफ पैन के दबाया है और हो सकता है कि उसके बाए हाथ के गलफ के अंगूठे की तरफ से वो गलफ भटा हुआ हो राइट इसले निशाना आवे हा यह हाँ सालूंके साब सालूंके साब मलार पे गोली चली है यह साफ दिखरा था लिकन आप कहने के मलार की मौत खला दबाने की वज़े से हुई ओके ठीक है साथ मतलब कहानी में एक और ट्विस्ट हम एलो आगया प्रतीक ओटो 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 रुको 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 देगा फ्रिडी अगर इसे पकड़ते थे ना तो यह मौका नहीं मिलता था चलो पीछा करते इसका हम लोग प्रतीक ओप पीछा कर रहे हैं जैसे ही कुछ पता चलेगा मैं आपको खबर कर दूँगा ओके सर्थ ये तो कोई लड़की है? लड़की से मिल्लें आया है? चलो, नेक्ते, मातरा है क्या? मैडम आपने मजे CID के चकर में फसा दिया क्यों? क्या हुआ? CID आई थी फूस्पीटल, कह रही थी कि आपके पती ने किसी का खून किया है, क्या ये सच है मैडम? मैडम मैं तो आप अमीर लोगों के बीच में फस केया हूँ आपका क्या है, आप तो पैसे देकर निकल जाओगे, फसेगा तो ये घरीबात भी ना बस करो अपना मेलो ड्रामा, बोलो, कितने रुपए चाहिए? मैं चाहता हूँ, जो मेरा बचा कुछा हिसाब है, आप उसे किलिर कर दो, मैं इस पचले में नहीं पढ़ने वाला एक बार राहुल की पट्टी चेंज कर दो, खोन रुकने का नाम ही नहीं ले रहा, जब तक इंजेक्शन का अस्सर रहता है, तब तक खोन रुकता है, उसके बाद फिर बेहने लगता है, मुझे डर है कि कहीं राहुल को कुछ हो ना जाए ठीक है बड़ा, इंसानित के नाते मैं आपकी मदद कर देता हूँ आओ प्रतीक, जल्दी हम, आओ अंदर हम, राहुल, देखो, देखो प्रतीक आगया, अब तुम्हारा दर्ब कम हो जाए, तुम्हारा दर्ब कम हो जाए, तिकर मत करना तुम्हारा दर्ब किसी ने देगा तो नहीं, अरे नहीं, नहीं, किसी ने भी नहीं देखा, सिर्फ हम ने देखा C.I.D. अरे भागता कहा है बच्चु, मैंने कुछ नहीं किया सर, थोड़ी सी मरम पट्टी तो करवाले अब सब कुछ यहीं पर बताओगे या, बताओ जलने Sir मैंने ही मडर कीया है Sir, लेकिन अपनी बेटी की जिंदगी बचाने के लिए किया है उसके बाद मेरे पास फोन आया फिर उतीगी मांग की और जब मैं मैं पैसे लेकर वहाँ पर पहुचा तो कोई नहीं था तब ही मुझे कि नैपर कर फोन आया फिर मुझे मजबूरान मलहार पर गोली चलानी पड़ी सर और जब वो तुम्हारी गोली से नहीं मरा तो तुमने उसका गला दबा दिया क्यों क्या सर मैंने उसका गला नहीं दबाया सर उसे गोली मारने के बाद मैंने उसकी लाश को कार में रख दिया था सर उसके बाद मैं सीधा हॉस्पिटल गया था अपने ये उंगली का इलाज कराने के लिए क्योंकि लाश को कार में रखते वक्त मे ये लेट पहुंचता तो तो मलार उसका ध्यान रखा करता था क्या पापा आज फिर से देरी से आप आए I'm sorry बेटा काहन पकड़ के sorry अच्छा हुआ मलार्गा का इधर पे थे वरना मैं तो बोरी हो जाती मलार्गा का थेंक ये सो मच आप ये रखिए साहब ये क्या कर रहें आप अरे आप आप कोयल का कितना ख्याल रखते हैं कितनी मेनद करते हैं अच्छे इंसाने आप रखिए आप रखिए आप रखिए आपके काम आएंगे आप रखिए रखिए मलार्गा का रखिए चलो बेटा बाई अफ़े न दो भी ड़ी Дडी और सरहें कि आर्ज। सरछे हरे और कि मम्मी भी बता रहे थी ना कि मल्हार कियाल रखा गरता था जब भी उन्हें अर्जुन को स्कूल यन फिर्शुल locale ार्जुंत को आववा करने में कही average and Malhar का हट तो नहीं है जरूर ऐसा होता तो प्र एंढर को कई मारता क्यों है जरूर उस मुझृम का काम है जिसने गोली पर गोली चलाने के भाद Malhar का गला तबाया यह भी हो सकता है सचिन कि पहले मल्हार से जुब करवाया और फिर काम होते ही उसे रास्ते से हटा दिया सरी आदमी 15 साल पहले को रख पूर्चाया था इस मल्हार की पूरी कुंदली निकालो कि बच्चों बच्चों उठाओ खाओ आओ खाना खाओ नेद रात भर बिना खाना काई सोना पड़ेगा हम तब तक खाना नहीं खाएंगे जब तक हम यह से भार नहीं जाएंगे बच्चों खाना नहीं खाओगे तो कमजोर हो जाओगे और कमजोर हो जाओगे तो भार कैसे जाओगे जो खाना नहीं खाएगा उसती हालत इसकी जैसे हो जाएगी खाना खाना पड़ेगा नहीं तो इसकी तरह तुम्ही रोना पड़ेगा उसे आओ खाना खाओ आवो? आवो? आव, बच्चो, आवो. ज्यान से कहीराँ? आव. आव, पाइटू? आव, मारू, मारू, मारू! बच्चो. मारू. अच्छा हुआ जोजो, तुम आगाए, यह देखो, बच्चो ने तो मेरी बेंड बजा थी, यह देखो, जोजो, जोजो तुम आस वाए हो राका, अगर तुम इन छोटे छोटे बच्चो से पिटोगे तो में हसुंगा नहीं तो क्या अगरूंगा शाबाश, जल्दी जल्दी तयार हो जाओ, दो गंटे के अंदर तुम्हारे मम्मी डाड़ी आने वाले, जल्दी तयार हो जाओ, चलो आज तो मज़ा आगया, अर्जन, उस गुंडे अंकल को कैसे नानी याद दिला दी ना, हाँ रे, हम लोग मम्मी पापा को भी पताएंगे, कि हम लोगों ने उस गुंडे की छिट्टे कर दी, हाँ क्यों कोयर, तु अब इतक तयार क्यों ने हुई, मुझे मम्मी की याद आ रही है, अरे, हम लोग अपनी मम्मी के पास तो जा रहे हैं हम सब, चलो जल्दी से तयार हो जाओ, चलो रोको, वो, वो लड़का कहा है मैं इधर हूँ अंधे अंकल, मतलब गंदे अंकल, बच्चो, फिर कुछ हो आ गया, नहीं, बच्चो बाहर तुम लोगों के मम्मी डैडी तुमारे इंतजार कर रहे, ये, चलो, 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 अरे, हमारे मम्मी पापा को वाएंगे, रुखो, आजाएंगे, आजाएंगे, रुखो, हालो मेडाम, हाँ, कापल्स को अंदर भेज़े, आता हूँ मैम, देगी आता हूँ, मैडाम, ये, राकेश, और उनकी पत्म, बैठिये, ठेंक यू, राकेश ये आपकी तो खुद की बेटी है, तो फिर आपको बच्चा क्यों चाहिए, नौकर, कितने महेंगे हो चुके हैं, और वैसे भी उन्हें इंग्लिश नहीं आती, और ये बच्चे हैं, अगर इनने ब दीजी अपनी पसंद का बच्चा, क्या नाम है इसका? अर्जुन नाम है इसका, बहु शरहरती है, दो दिन में साधी शाराद भूझ जाएगा, राका, इनने बहार ले जा और सारे पैसे अर्काउंड में ट्रांसफर करा के, बच्चा इनने दे दूँ, थेंक यू मैम, चल क्या है, राका, राका, क्या हुआ, कि इसने बारा? आप लगो को, कि से पिर द में? किसमें बारा? आपैने? जोजो! मैडम आप लोगों को इस जगा के बारे में कैसे पता चला? तुम्हारा मोबाइल फोन ट्रैक करके स्वाती और रतना मैडम रतना? लेकिन ये नाम तो ये नाम तो कॉरतपूर में था जब हम मलहार की कुंडली निकालने गोरगपूर गये थे तब तुम्हारी कुंडली हमारे हाथ लग गई उस क्रिमिनेर रकॉर्ट से हमें पता चला कि तुम दोनों पहले से साथ में काम करते थे और वहां भी तुम लोग बच्चों की तशकरी करते थे में और मलहार बच्चों को अगवा करके अमिर लोगों को बेचा करते थे और वो लोग उनसे घर के काम करवाते थे नौकर बना कर रखते थे एक औरत होकर तुमारे दिल में जरा से भी ममता नहीं है एक बार भी नहीं सोचा ये घिनोना काम करने से पहले इन मासूम बच्चों का भाईशे का क्या होगा नहीं सोचा क्यूंकि मुझे सिफ पैसा दिखाए देता था इतना पैसा नजर आया कि तुमने अपने खुद के पार्टनर मालार को मार डाला पैसो की लालच में उसकी मौत की वज़ा लालच जरूर था लेकिन मेरा लालच नहीं उसका खुद का उसे दोनों हातों में लड़ू चाहिए था वो बच्चों के मवाब से भी पैसे हत्ते आने में लगा हुआ था और तुम्हें लगा कि उसके इस हरकत से तुम्हारे इस रैकेट में खत्रा पढ़ सकता है तो तुमने उसे भी उपर पहुचा दिया हाँ मैंने राहूल के जरूर से गोली मरवाई जरूर थी लेकिन जब मैं लाश रिखने के लिए गई तो वो जिन्दा था इसलिए मैंने खुद उसका घाला घोट कर उसे वहाँ मार दिया और आप लोग आप लोगो क्या लगा ये बच्चे कोई सबजी तरकारी है जो बाजार से खरीदे निकले थे कानून आप सब को कड़ी से सबसा देगा ले ज़ा आँ सब को चलो चलो जलो यद्धिर जल्दी सब ये één थैंक यू थैंक आउब अईब को ये-ाईब को आप ने हमें गुंडो से बचा लिया अरे बचाता कैसे नहीं मैं तुम सब का बेस्ट फ्रेंड जो हूँ